हेलो गाइज वेलकम टो अने दर वीडियो प्स्टॉक मार्के फ्रेंट्स आईक्यो लाइटिंग लिमिटेट की ओर से सप्टेंबर क्वाटर के फिनांसल रिजल पेस हो चुका है आज के इस वीडियो में अनलसिस करेंगे चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं जो क्वाटर ओन क्वाटर ओन क्वाटर ओन यर दोनों में इंक्रेज किया है एक्सपेंसेस हुआ है 98 करोड का पिछले क्वाटर में 90 करोड का और सप्टेंबर 22 क्वाटर में 66 करोड के एक्सपेंस हुआ था क्वाटर ओन क्वाटर ओन क्वाटर ओन यर की एक्सपेंसेस भी इं otta effect 18.2 करोड का पिछले 40 14.8 करोड़ का सप्टमबर 22 कौर्टव 11.1 करोड़ का net profit है quarter on quarter year nom year में increase किया है इपीष 2.636 रुपेश का quarter on quarter year on year दोनों में increase किया है तो गाइस कम्पनी का consolidated होया standalone बहुत ही strong result पेश के के इंकम profit दोनों में increase किया है stand alone results को cover करें income में 74 करोड का पिछले quarter 63.3 करोड का और September 22 quarter 65 करोड का income है quarter on quarter year on year दोनों में increase किया है expenses 59.5 करोड का पिछले quarter में 54 करोड का और September 22 quarter में 55.8 करोड का expense हुआ था quarter on quarter year on year की expenses भी increase है जिसके बाद operating profit 14.7 करोड का पिछले quarter में 9.2 करोड का September 22 quarter में 9.4 करोड का operating profit है quarter on quarter year on year में increase है लेकिन net profit company का 10.5 करोड का पिछले quarter 6.7 करोड का और September 22 quarter 6.8 करोड का net profit quarter on quarter year on year दोनों में increase है EPS 1.37 रुपेज का quarter on quarter year on year में increase किया है तो गाइस कंपनी का रिजल्ट देखने को मिला है बहुत अच्छी रिजल्ट पेच हुआ है कंपनी जो आई प्यू लेका थी उसका युट्रलाइजेशन कंपनी कहां किया देट रिपेएमेंट किया 50 करोड का और कंपनी कापक्स किया है जिसमें कंपनी मैनुफरक्चरिंग फसलिटीज के लिए एकुपमेंट्स और मसेंडरी का परचेश किया जिसमें 212 करोड का और जनेरल कॉर्प्रेट पपास 663 करोड का एक्सपेंस किया था जो की युट्राइज किया था मतलब की देख सकते कहां कितना इप्र देख सकते है अभी तक युट्राइज किया कि अब की वैलन् दिल्दन बाबाइ